गर्भ में लड़का होने के कुछ खास लक्षण। नमस्कार दोस्तों, आप लोग को मेरा चैनल pregnancy mom में स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस प्रेगनेंसी वीडियो में जानेंगे गर्भ में लड़का होने के कुछ खास लक्षण के बारे में, ठीक है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके सामने जो नोटिफिकेशन का बेल है वो प्रेस करके ऑल करके रख दीजिएगा, ताकि मैं आगे ऐसे प्रेगनेंसी टिप्स लाऊँ तो आपको पहले ही नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों, अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिएगा, साथ में दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों, आइए अब हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या होता है जब एक महिला गर्भवती होती है तो गर्भवती महिला को जानने की जिज्ञासा रहती है कि उनके घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की, या फिर उनके घर वालों को भी जानने की जिज्ञासा रहती है कि गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन होगा, लड़का या लड़की। इसके लिए वो लोग बहुत सारे उपाय करते रहते हैं या फिर लक्षण के द्वारा जानना चाहते हैं कि एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन होगा, लड़का होगा या लड़की। और दोस्तों, जब एक महिला गर्भवती होती है तो गर्भवती महिला के शरीर में जो हार्मोन्स के जो उतार चढ़ाव है बहुत होते हैं, जिसके वजह से एक गर्भवती महिला शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से भी परेशान रहती है। और दोस्तों, इतने में कह देती हूँ कि मेरा चैनल कोई जेंडर प्रेडिक्शन को बढ़ावा नहीं देता है, मेरे लिए लड़का हो या लड़की दोनों समान है, ठीक है। तो दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं गर्भ में लड़का होने के कुछ खास लक्षण के बारे में। पहला लक्षण है सफ़ेद पानी जाना। गर्भावस्था का आठवां और नौवें महीने में अगर एक गर्भवती महिला का जो गाढ़ा चिपचिपा सफ़ेद पानी है बहुत जा रहा है तो माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है। दूसरा लक्षण है एक गर्भवती महिला का चेहरा। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का चेहरा खूब पिंपल्स हो रहा है, साथ में झाड़े की समस्या बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो भी माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है। तीसरा लक्षण है एक गर्भवती महिला का पेट का आकार। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का जो पेट का आकार है वो गोल शेप में ना हो के चपटा नीचे की उभार मतलब नीचे की तरफ होता है उभार उसका, तो माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है। चौथा लक्षण है एक गर्भवती महिला का बाल। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का बाल बहुत झड़ रहा है तो भी माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है। पांचवा लक्षण है एक गर्भवती महिला का मूड स्विंग्स। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा हो रहा है तो भी माना जाता है कि ये एक घर में लड़का होने का ही संकेत है। तो दोस्तों, यही था घर में लड़का होने के कुछ खास लक्षण के बारे में। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। कल मैं आप लोग के लिए ऐसे ही और एक प्रेगनेंसी के ऊपर वीडियो लेके आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।